Hello everyone, welcome to Nayra study hub. आप सब कैसे हैं? मैं नायरा स्वागत करती हूं आपका आपके अपने YouTube channel Nayra study hub पर। आज हम लोग केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा फरवरी 2014 भाग फाइव और भाषा सेकेंड हिंदी का प्रथम प्रश्न पत्र यानी कि जो कक्षा एक से पाँच तक का है सॉल्व करेंगे। सो प्लीज़ वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें और वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें, क्योंकि आप लोगों को पता है कि क्वेश्चंस रिपीट होते हैं। CTET में क्या होता है, क्वेश्चंस रिपीट होते हैं। तो अगर आप लोग ये पेपर अच्छे से कर लेते हैं, इनको सॉल्व कर लेते हैं, तो आप लोगों को कोई भी दिक्कत नहीं होगी। जब एग्ज़ाम में आप बैठेंगे तो आप लोगों को जो पेपर सॉल्व करने में बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होगी। और जो पॉइंट है वो जो हम बताते हैं आप लोगों को, तो वो आप नोट कर लिया कीजिए। जैसे कि कोई भी चीज़ या किसी की परिभाषा हो गई या इस तरीके से, क्योंकि जब डिटेल में चीज़ें पता होती हैं तो क्या होता है, चीज़ें अपने आप से सॉल्व होने लगती हैं। और अगर डिटेल में नहीं पता है, मान लीजिए जैसे इसमें एक क्वेश्चन आया है, अभी तो खैर थोड़ी सी बात करेंगे, उसके बाद सीरियल वाइज पढ़ेंगे। जैसे है, जीवन में बहुत अंधकार है, रेखांकित शब्द में कौन सा कारक है। अब ये क्वेश्चन है और आपको कारक के बारे में नहीं पता है, आखिर कारक होता क्या है, तो आप लोग क्वेश्चन को सॉल्व नहीं कर पाएंगे। क्योंकि देखिए यहाँ पे कुछ भी आ सकता है। जैसे मान लीजिए जीवन में बहुत अंधकार है, अब जीवन के बारे में पूछा गया है, या यहीं पे कुछ और ऐसा हो जाता कि जैसे पानी में मछली रहती है, तो इस तरीके का अगर अब ये आपका चेंज होके आ गया, तो अब जब आपको कारक ही नहीं पता है तो आप इसमें से कारक नहीं छांट पाएंगे, नहीं निकाल पाएंगे। तो इसलिए चीज़ों को थोड़े से डिटेल में भी समझना चाहिए। तो चलते हैं आज के फर्स्ट पॉइंट पे। उससे पहले फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर दें, जिससे आने वाली वीडियोस आप तक पहुंच सके। तो सबसे पहले क्या है, सबसे पहले है नीचे दिए गद्यांश को पढ़कर सबसे उचित विकल्प का चयन कीजिए, प्रश्न संख्या एक से आठ तक। तो जीवन में बहुत अंधकार है और अंधकार की ही भांति अशुभ और अनीति है। कुछ लोग इस अंधकार को स्वीकार कर लेते हैं और तब उनके भीतर जो प्रकाश तक पहुंचने और पाने की आकांक्षा थी वह क्रमशः क्षीण होती जाती है। मैं अंधकार की इस स्वीकृति को मनुष्य का सबसे बड़ा पाप कहता हूँ। यह मनुष्य का स्वयं अपने प्रति किया गया अपराध है। उसके दूसरे के प्रति किए गए अपराधों का जन्म इस मूल पाप से ही होता है। यह स्मरण रहे कि जो व्यक्ति अपने ही प्रति इस पाप को नहीं करता वह किसी के भी प्रति कोई पाप नहीं कर सकता। कुछ लोग अंधकार के यानी अंधकार के स्वीकार से बचने के लिए उसके अस्वीकार में लग जाते हैं। उनका जीवन अंधकार के निषेध का ही सतत उपक्रम बन जाता है। तो फ्रेंड्स, अब चलते हैं आज की सीरीज का फर्स्ट नंबर क्वेश्चन देखते हैं। गद्यांश से आप लोगों को क्वेश्चन निकालने होते हैं।
इसी के अकॉर्डिंग आपको आंसर देने होते हैं। तो गद्यांश में अंधकार शब्द किस ओर संकेत करता है? तो देख लेते हैं किस ओर संकेत करता है। तो जीवन में बहुत अंधकार है और अंधकार की ही भांति अशुभ और अशुभ यानी अशुभ और अनीति है। तो इसमें क्या है, इसमें देख लेते हैं कुछ लोग इस अंधकार को स्वीकार कर लेते हैं, तब उनके भीतर जो प्रकाश तक पहुंचने और पाने की आकांक्षा होती है वह क्रमशः क्षीण होती रहती है। मैं अंधकार की स्वीकृति को मनुष्य का सबसे बड़ा पाप कहता हूँ। यह मनुष्य का स्वयं अपने प्रति किया गया अपराध है। क्या है? तो सबसे अपने प्रति किया गया अपराध है। तो इस अकॉर्डिंग देख लेते हैं पाप की ओर या बुराइयों और कठिनाइयों की ओर या अपराधों की ओर। तो इसका जो राइट आंसर हो जाता है वो आपका सी ऑप्शन राइट हो जाता है, यानी कि अपराधों की ओर। उसके बाद चलते हैं अगले सवाल की तरफ, यानी कि आपकी स्क्रीन पर नेक्स्ट क्वेश्चन है, लेखक ने किसे सबसे बड़ा पाप कहा है? तो प्रकाश यानी प्रकाश पाने की क्षीण आकांक्षा या मनुष्य का अपने प्रति पाप ना करना या अंधकार को स्वीकार ना करना या अंधकार को स्वीकार कर लेना। तो इसमें देख लेते हैं, पैराग्राफ में देखते हैं, इसमें है देखिए, अंधकार की इस यानी स्वीकृति को मनुष्य का सबसे बड़ा पाप कहता हूँ, ठीक है ना। तो इस अकॉर्डिंग देख लेते हैं लेखक ने किसे सबसे बड़ा पाप कहा है। तो आपका जो लास्ट यानी डी ऑप्शन हो जाता है, अंधकार को स्वीकार कर लेना। लेखक ने किसे सबसे बड़ा पाप कहा है? तो आपका डी ऑप्शन राइट हो जाता है, यानी कि अंधकार को स्वीकार कर लेना, ये आपका राइट आंसर हो जाता है। उसके बाद चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आपकी स्क्रीन पर नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब व्यक्ति स्वयं के प्रति किए गए अन्याय शोषण के विरुद्ध आवाज नहीं उठाता तो इससे दूसरों के प्रति अन्याय शोषण को बढ़ावा मिलता है। यह केवल अपने प्रति अन्याय करता है, इसमें शांति का माहौल बना रहता है या वह दंड का अधिकारी बन जाता है। तो आपके जैसे पैराग्राफ आपने पढ़ा उस अकॉर्डिंग आपका आंसर जो हो जाता है वो ए हो जाता है, यानी कि इससे दूसरों के प्रति अन्याय शोषण को बढ़ावा मिलता है, ना कि वह केवल अपने प्रति अन्याय करता है, इसमें शांति का माहौल बना रहता है और वह दंड का अधिकारी बन जाता है। ये आपके गलत हो जाते हैं। उसके बाद चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, यानी कि आपकी स्क्रीन पर नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंधकार का निषेध किस ओर संकेत करता है? तो अंधकार का निषेध देखिए अन्याय शोषण बुराइयों को सदा के लिए समाप्त करता है, या समाज में फैले अंधकार को प्रकाश में बदल देता है, या समाज को अंधकार से मुक्त कराने के लिए प्रयत्नशील रहता है, या मानना है कि समाज में अन्याय शोषण बुराइयां नहीं है। तो अंधकार का निषेध किस ओर संकेत करता है? तो आपका डी ऑप्शन हो जाता है, यानी कि अंधकार का निषेध या संकेत करता है कि समाज में अन्याय शोषण तथा बुराइयां नहीं है। तो आपका D option is the right answer.
उसके बाद चलते हैं अगले सवाल की तरफ। इस गद्यांश का मुख्य उद्देश्य है, तो इस गद्यांश का मुख्य उद्देश्य देख लेते हैं। अंधकार और प्रकाश की व्याख्या करना, या अन्याय और बुराइयों को दूर करने के लिए प्रेरित करना, या तरह तरह के लोगों की विशेषता बताना, या पाप और पुण्य की व्याख्या करना। जिसे जिस तरह से आपने देखिए पैराग्राफ को पढ़ा, उस अकॉर्डिंग गद्यांश का मुख्य उद्देश्य क्या होना चाहिए? अन्याय और बुराइयों को दूर करने के लिए प्रेरित करना। तो आपका B option is the right answer. उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, इस गद्यांश में उपक्रम का अर्थ है आरंभ, शुरुआत, तैयारी, योजना, आयोजन, समारोह या व्यवसायिक कार्य। तो इसका जो राइट आंसर है वो आपका डी हो जाता है, यानी कि इस गद्यांश में उपक्रम का अर्थ है व्यवसाय और कार्य। D option is the right answer. उसके बाद चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। जीवन में बहुत अंधकार है, रेखांकित अंश में कौन सा कारक है? अब देखिए यहाँ पे कारक की बात की जाए तो कारक होता क्या है? जिस शब्द से क्रिया के आधार का बोध हो। क्या हो कि जिस शब्द से क्रिया के आधार का बोध हो उसे अधिकरण कारक कहते हैं। जैसे पानी में मछली तैरती है, इस वाक्य में क्या है? इस वाक्य में पानी में अधिकरण है। क्या है? पानी में अधिकरण है। शब्द के जिस रूप से क्रिया के आधार का बोध होता है, किसका बोध होता है? तो आधार का बोध होता है, तो उसे क्या कहा जाता है? अधिकरण कारक। तो इस हिसाब से यानी इस अकॉर्डिंग आपका जीवन में बहुत अंधकार है, तो जीवन में तो अधिकरण कारक है, ठीक है ना। उसके बाद चलते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन है स्क्रीन पर आपके, डॉट डॉट और अंधकार की ही भांति अशुभ और अनीति है, वाक्य में निपात है। अब निपात शब्दों की अगर बात कर ली जाए, निपात शब्द होते क्या हैं, सबसे पहले इसको समझेंगे, उसके बाद इसमें से देखेंगे कि कौन सा निपात शब्द है। जब इसका एक्सप्लेन करेंगे तो आप लोग खुद से समझ लेंगे कि इसमें निपात शब्द कौन सा है। तो किसी भी बात पर अतिरिक्त भार देने के लिए, क्या तो किसी भी बात पर अतिरिक्त भार देने के लिए यानी अधिक भार देने के लिए जिन शब्दों का प्रयोग किया जाता है उसे निपात कहते हैं। जैसे क्या हो जाता है, जैसे देखिए कौन कौन से शब्द हो जाते हैं, जैसे हो जाता है तक, तक हो जाता है, मत हो जाता है, क्या हो जाता है, हाँ हो जाता है, केवल हो जाता है, और देखिए जी हो जाता है, नहीं आपका ये भी निपात है, और ना ये भी आपका निपात है, और काश और आपका हो जाता है ही। ये आपके क्या है, ये आपके निपात शब्द हैं। देखिए एक बार और समझ लें, निपात किसे कहते हैं, तो किसी भी बात पर अतिरिक्त भार देने के लिए जिन अक्षरों का प्रयोग किया जाता है उसे क्या कहते हैं, तो उसे निपात कहते हैं। तो अब आप लोग अच्छे से समझ गए, इसमें देखिए निपात कौन सा है, तो आपका जो ए ऑप्शन है यानी कि ही, ये आपका राइट आंसर हो जाता है। उसके बाद चलते हैं अगले सवाल की तरफ, यानी कि आपकी स्क्रीन पर नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे सही विकल्प का चयन कीजिए, प्रश्न संख्या 9 से 23 तक। तो प्राथमिक स्तर की शिक्षा में संप्रेषण का माध्यम डॉट डॉट ही होनी चाहिए, क्योंकि इसी भाषा में ही बच्चे का मस्तिष्क सबसे क्रियाशील होता है। तो फर्स्ट नंबर पर है अंग्रेजी, सेकंड नंबर पर है मातृभाषा, थर्ड नंबर पर है प्रदेश की भाषा, या फोर्थ नंबर पर है हिंदी। तो इसमें जो आपकी मातृभाषा हो जाती है, यहाँ पे बात किसकी की गई है, प्राथमिक स्तर की शिक्षा में संप्रेषण का माध्यम, तो मातृभाषा। मातृभाषा जहाँ पे हो जाता है उससे बेस्ट आंसर कोई हो ही नहीं सकता, तो इसलिए आपका हो जाता है मातृभाषा। B option is the right answer. उसके बाद क्वेश्चन है, भाषा की पाठ्य पुस्तकों में दिए गए अभ्यास बच्चों को चीज़ों को परखने, गहराई से जुड़ने और व्यापक अनुभव स्तर से तादात्म्य का अवसर देते हैं। बच्चों की भाषाई और सांस्कृतिक विविधता को सीमित करते हैं। बच्चों को विस्तृत अभ्यास करने और शिक्षकों को बच्चों की भाषा में सुधार करने के तरीके बताते हैं या बच्चों का सही सही आकलन करने में सदैव मदद करते हैं कि वे क्या नहीं जानते। तो इसमें जो राइट आंसर हो जाता है यानी कि भाषा की पाठ्य पुस्तकों में दिए गए अभ्यास बच्चों को चीज़ों को परखने और गहराई से जुड़ने और व्यापक अनुभव स्तर से तादात्म्य का अवसर देते हैं, यानी कि A option is the right answer. उसके बाद क्वेश्चन है, हिंदी भाषा में सतत आंकलन का सर्वाधिक उचित तरीका है। तो हर पंद्रह दिन में सरल परीक्षा लेना। अब देखिए जहाँ पे परीक्षा लेने की बात आ जाती है वहाँ पे तो आपका गलत हो जाता है। उसके बाद है बच्चों को अपने अनुभवों को कहने लिखने में पर्याप्त अवसर देना। अब यहाँ पे देखिए अवसर देना भी है और अपने बच्चों को अपने अनुभव को कहने लिखने और अवसर देना, तो ये आपका तो राइट हो जाता है। लेकिन अभी दो और बचे हैं ऑप्शन, उनको देख लेते हैं, हो सकता है इससे बेस्ट आंसर मिल जाए। तो बच्चों में समूह में परियोजना कार्य करवाना, तो ये आपका गलत हो जाता है। बच्चों में अनौपचारिक बातचीत कराना, तो ये आपका देखिए जो आपका बी ऑप्शन है ये सबसे यानी कि देखिए सर्वाधिक उचित जो है वो आपका बी ऑप्शन हो जाता है, यानी कि बच्चों को अपने अनुभवों को कहने लिखने के पर्याप्त अवसर देना।
इस अकॉर्डिंग आपका B, B option is the right answer. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ है। भाषा कक्षाओं में प्रदर्शित सामग्री केवल तब सजावटी हो जाती है जब, अब यहाँ पे केवल है और केवल आप लोग जानते हो कि नेगेटिव वर्ड है, तो नेगेटिव के लिए हमें नेगेटिव ही चूज करना रहेगा। तो बच्चों को पढ़ना लिखना सिखाने में उसका उपयोग नहीं करते। देखिए हमको नेगेटिव मिल गया, लेकिन हम देख लेते हैं अभी और भी तीन ऑप्शन है, उनको भी देख लेते हैं। वह बच्चों को अनिवार्यता कोई मूल्य ना सिखाए, वह सामग्री पाठ्य पुस्तक की न, यानी वह सामग्री पाठ्य पुस्तक की ना हो, उसे बच्चे आते जाते देखते हैं। तो आपका जो सबसे राइट आंसर होगा वो आपका यानी कि A option is the right answer, यानी कि भाषा कक्षाओं में प्रदर्शित सामग्री केवल तब सजावटी हो जाती है जब बच्चों का पढ़ना लिखना सिखाने में उसका उपयोग नहीं होता है। कहने का मतलब यह है कि सजावटी चीज़ें, जैसे बच्चों को उससे शिक्षा तो नहीं प्राप्त हो रही है, सिर्फ वो सजावट के लिए ही काम में आ रही हैं, तो मतलब वो क्या हो गया, वो सजावट। उसके बाद चलते हैं अगले सवाल की तरफ। आपकी स्क्रीन पर अगला सवाल है, यानी नेक्स्ट क्वेश्चन है, चॉम्स्की के अनुसार बच्चों के पास भाषा सीखने की क्षमता जन्मजात होती है, अतः हिंदी भाषा की कक्षा में बच्चों को विविध भाषा प्रयोगों से परिचित यानी परिचय प्राप्त करने के अवसर दिए जाने चाहिए या व्याकरण के नियम समझा दिए जाएं ताकि वे अपनी इस क्षमता के माध्यम से जल्दी भाषा सीख सकें, या सतत और व्यापक आंकलन की प्रक्रिया से मुक्त रखें, उन पर अनावश्यक बोझ न डालें या कुछ भी ना पढ़ाने की आवश्यकता नहीं है। तो इसमें क्या है, इसमें देखिए क्वेश्चन समझ लेते हैं पहले। चॉम्स्की के अनुसार बच्चों के पास भाषा सीखने की क्षमता जन्मजात होती है, अतः हिंदी भाषा की कक्षा में बच्चों को विविध भाषा प्रयोगों से परिचय प्राप्त कराने के अवसर दिए जाएं। जहाँ पे अवसर देने की बात हो वो आपका सबसे बेस्ट आंसर हो जाता है, इसलिए A option is the right answer. चलते हैं अगले सवाल की तरफ। आपकी स्क्रीन पर अगला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सा नियम पढ़ना सीखने में मुश्किल पैदा नहीं करता? यह सुनिश्चित करना कि ध्वनि के नियम सीखकर उन पर अमल किया जाए, या बच्चों पर सावधानी पूर्वक पढ़ने के लिए जोर डाला जाए, या शब्द प्रति शब्द पढ़ते हुए गति को बढ़ाने का आग्रह करना, या चित्र, संदर्भ और पूर्व अनुभवों के आधार पर अनुमान लगाते हुए पढ़ने के अवसर देना। तो इसमें देख लेते हैं ये क्वेश्चन क्या कह रहे हैं, निम्नलिखित में से कौन सा नियम पढ़ना सीखने में मुश्किल पैदा नहीं करता? तो चित्र, संदर्भ और पूर्व अनुभवों के आधार पर अनुमान लगाते हुए पढ़ने के अवसर, जहाँ पे अवसर की बात हो वहाँ पे देखिए बेस्ट आंसर हो जाता है, इसलिए D option is the right answer. उसके बाद चलते हैं आपकी स्क्रीन पर नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राथमिक स्तर पर भाषा शिक्षण का मुख्य उद्देश्य चार अक्षर वाले शब्द पढ़ लिख लेना या पाठ्य पुस्तकों के अंत में दिए गए सभी अभ्यासों को पूरा करना या बच्चों की बातों को धैर्य से सुनना और सुनी गई बात पर अपनी टिप्पणी देना या वर्णमाला को क्रम से याद कराना। अब देखिए यहाँ पे याद कराने की बात हो रही है तो ये तो आपका गलत ही हो जाता है। उसके बाद दूसरों की बात को धैर्य से सुनना और सुनी गई बात पर अपनी टिप्पणी देना, ये देखिए आपका यहाँ पे आपका ये राइट हो जाता है। और और भी ऑप्शन है, इसमें भी देख लेते हैं। पाठ्य पुस्तक के अंत में दिए गए सभी व्यवसायों को पूरा करना या चार अक्षर वाले शब्द पढ़ लिख लेना, तो ऐसा नहीं है। दूसरों की बात को धैर्य से सुनना और सुनी गई बात पर अपनी टिप्पणी करना, ये आपका बेस्ट आंसर हो जाता है, यानी कि C option is the right answer. उसके बाद चलते हैं अगले सवाल की तरफ। आपकी स्क्रीन पर है, तुम्हारे आसपास ऐसे कौन-कौन से फूल हैं जिनकी बहुत तेज़ महक है? फूलों के नाम अपनी भाषा में लिखो। हिंदी भाषा के इन अभ्यासों का क्या उद्देश्य है? तो पाठ को अपने अनुभव संसार से जोड़ने के अवसर देना और बहुभाषिकता को पोषित करना, बच्चों की भाषा को कक्षा में स्थान देते हुए यह जानना कि क्या वे अपनी भाषा में लिख सकते हैं या फूलों या बच्चों को फूलों और उनकी महक के बारे में विस्तृत जानकारी देना या बच्चों से यह जानना कि कितने फूलों के नाम जानते हैं। तो इसका राइट आंसर जान लेते हैं। पाठ को अपने अनुभव संसार, अब यहाँ पे देखिए अनुभव की बात हो रही है, अनुभव संसार से जोड़ने के अवसर देना, अवसर की बात हो रही है और बहुभाषिकता को पोषित करना, तो आपका बेस्ट आंसर यही हो जाता है, यानी कि A option is the right answer. Question है, संगीता अक्सर शब्दों को उल्टा लिखती है और लिखते समय कुछ अक्षरों को छोड़ देती है, उसे लिखने में कठिनाई होती है, उसकी समस्या से ग्रसित है, यानी कि उसकी समस्या डॉट डॉट से ग्रसित है। अब यहाँ पे किसकी बात हो रही है? यहाँ पे एक आ, संगीता नाम की लड़की है, वो अक्सर क्या करती है, शब्दों को उल्टा लिखती है। काहे की बात हो रही है? लिखने की बात हो रही है, यानी कि उल्टा लिखती है। तो लिखते समय कुछ अक्षरों को छोड़ देती है, उसे लिखने में कठिनाई होती है। अब लिखने में कठिनाई की बात हो रही है तो उसकी समस्या कौन सी समस्या है? तो जब लिखने की समस्या हो तो डिस्ग्राफिया हो जाता है और पढ़ने की होती है तो डिसलेक्सिया हो जाता है। यहाँ पे लिखने की समस्या यानी कि dysgraphia, A option is the right answer. उसके बाद चलते हैं अगले सवाल की तरफ।
प्राथमिक स्तर पर बच्चों के शुरुआती भाषा विकास में सर्वाधिक योगदान दे सकते सकती हैं। टीवी पर देखे जाने वाले पंद्रह मिनट के कार्टून कार्यक्रम या हो जाता है गृह कार्य पर व्यय किए जाने वाले तीस मिनट या एफएम पर पंद्रह मिनट सुने जाने वाले समाचार या परिवार में होने वाली परस्पर गुणवत्तापूर्ण बातचीत। तो परिवार में जो बातचीत हो रही है वो क्या होता है, प्राथमिक स्तर पर बच्चों में शुरुआती भाषा के विकास में सर्वाधिक अगर योगदान दे सकती है तो परिवार में होने वाली परस्पर गुणवत्तापूर्ण बातचीत। D option is the right answer, क्योंकि जब परिवार की बात आती है तो इससे बेस्ट आंसर कोई हो ही नहीं सकता। आपका डी ऑप्शन बेस्ट आंसर है, यानी कि D option is the right answer. Question है, यदि सुलेखा रेलगाड़ी को रेलगाड़ी लिखती है तो एक भाषा शिक्षक के रूप में आप क्या करेंगे? सुलेखा से रेलगाड़ी शब्द तीस बार लिखवाएंगे ताकि दोबारा गलती ना हो। उसकी कॉपी पर रेलगाड़ी शब्द लिखेंगे और सुलेखा से पूछेंगे कि लिखे हुए दोनों शब्दों में क्या अंतर है, उसे अपना शब्द स्वयं ठीक करने की बात कहेंगे। अब देखिए यहाँ पे बच्चे से स्वयं ठीक करने की बात की जा रही है, यानी कि क्रिया करने की बात की जा रही है कि बच्चा स्वयं करके सीखता है। तो जब स्वयं करके सीख रहा है तो आपका यही सबसे बेस्ट आंसर हो जाता है। B option is the best right answer. लेकिन अभी और भी देख लेते हैं, हो सकता है इससे बेस्ट आंसर मिल जाए। रेलगाड़ी शब्द पर घेरा लगाकर सही शब्द लिखकर सुलेखा की कॉपी वापस कर देंगे। तो ये चीज़ तो नहीं करनी है, अध्यापक को ये चीज़ नहीं करनी है। रेलगाड़ी शब्द पर घेरा लगाएंगे और सुलेखा को डांटेंगे। अब यहाँ पे डांटने की बात हो रही है तो ये आपका तो ऐसे ही कट हो जाता है। जहाँ पे डांटना, मारना, पीटना, आँख दिखाना, गुस्सा करना, इस तरीके के कोई भी अगर नेगेटिव पॉइंट आते हैं तो आप उसको देख के ही कट कर दें, क्योंकि ये नेगेटिव होते हैं और बच्चों को ऐसा कुछ भी नहीं करना है, ना डांटना है ना मारना है, उन्हें समझा के बताना है। आप क्या है, एक मार्गदर्शक हैं और मार्गदर्शक के रूप में बच्चों के सामने आपको आना है और बच्चों को मार्ग बताना है। उस पर बच्चा खुद चलेगा, खुद करके सीखेगा, ठीक है ना। तो इस अकॉर्डिंग जो आंसर हो जाता है वो आपका B option is the right answer, यानी कि उसकी कॉपी पर रेलगाड़ी शब्द लिखेंगे और सुलेखा से पूछेंगे कि लिखे हुए दोनों शब्दों में क्या अंतर है, उसे अपना शब्द स्वयं ठीक करने के लिए कहेंगे। अब वो स्वयं से करेगी तो मतलब वो एक्टिविटी करेगी, है ना। तो जब वो खुद से करके सीखेगी तो वही आंसर आपका सही हो जाता है। उसके बाद एक समावेशी कक्षा में कविता पढ़ाने के लिए आप क्या करेंगे। अब यहाँ पे समावेशी कक्षा की बात हो रही है तो समावेशी कक्षा कहते किसको हैं ये भी आप समझ लें। जहाँ पर बिना भेदभाव के अमीर तबके से बच्चा आया हो या गरीब तबके से बच्चा आया हो या उसमें कोई भी दिक्कत हो, कोई भी परेशानी हो, सब बच्चों को एक ही छत के नीचे शिक्षा देना क्या होता है, समावेशी शिक्षा होता है। तो इसमें क्या देख लेते हैं, इसमें जो ऑप्शन है उसकी तरफ चलते हैं। कविता को चार्ट पेपर पर लिखकर बच्चों को पहुंच से दूर दीवार पर लगा दें और उसकी ओर संकेत करके कविता जोर शोर से पढ़ेंगे। कविता को टेप रिकॉर्डर से सुनाएंगे ताकि सभी बच्चों पर ध्यान दिया जा सके, या कविता को पढ़ाने के लिए एक से अधिक विधियों का प्रयोग करेंगे ताकि बच्चों को विभिन्न इंद्रियों से अनुभव करने का अवसर मिल सके। या देखिए एक ही कविता को पांच बार सुनाएंगे, पाठ करवाएंगे ताकि सभी बच्चों की समझ में आ जाए। तो आपका जो राइट आंसर होगा वो आपका हो जाएगा कविता को पढ़ने के लिए एक से अधिक विधियों का प्रयोग करेंगे ताकि बच्चों को विभिन्न इंद्रियों से अनुभव का अवसर प्राप्त हो। अब अनुभव से अनुभव यानी इंद्रियों से अनुभव का मिल रहा है ना, अवसर मिल रहा है, तो जहाँ पे अवसर मिलने की बात हो, बच्चे स्वयं करके सीखें, इस तरह के जो आंसर होते हैं, अभी हम लोग इस पे चर्चा भी कर चुके हैं कि जो इस तरह के आंसर होते हैं वो सबसे बेस्ट आंसर होते हैं। तो इसलिए ये आपका जो सी ऑप्शन है ये आपका राइट आंसर हो जाता है। उसके बाद चलते हैं अगले सवाल की तरफ। आपकी स्क्रीन पर अगला सवाल है, विद्यालय आने से पूर्व बच्चों के पास पाँच हजार वाक्य होते हैं। अपनी भाषा की जटिल और समृद्ध रचनाएं होती हैं। अपनी भाषा का संपूर्ण बाल साहित्य होता है। या देखिए पाँच हजार शब्द होते हैं। तो इसमें देख लेते हैं जो राइट आंसर है। देखिए पाँच हजार वाक्य होते हैं तो ऐसा तो नहीं है कि विद्यालय आने से पूर्व बच्चों के पास पाँच हज़ार वाक्य होते हैं, तो ये आपका गलत हो जाता है। उसके बाद अपनी भाषा की जटिल और समृद्ध रचनाएं होती हैं। जब बच्चा विद्यालय जाता है तो वो क्या लेके जाता है, वो अपनी मातृभाषा को लेके जाता है विद्यालय, यानी कि देखिए वो अपनी भाषा की जटिल और समृद्ध रचनाएं होती हैं उसके पास। अपनी भाषा का संपूर्ण बाल साहित्य होता है, तो ऐसा भी नहीं है। या पाँच हज़ार शब्द होते हैं तो ऐसा भी नहीं है। इस अकॉर्डिंग आपका जो बी ऑप्शन है यानी अपनी भाषा की जटिल और समृद्ध रचनाएं होती हैं, आपका राइट आंसर हो जाता है। यानी कि विद्यालय आने से पूर्व बच्चों के पास अपनी भाषा की जटिल और समृद्ध रचनाएं होती हैं। उसके बाद चलते हैं अगले सवाल की तरफ। आपकी स्क्रीन पर है, हिंदी भाषा शिक्षक को यह स्वीकार करना चाहिए कि गलतियां सीखने सिखाने की प्रक्रिया का अभिन्न हिस्सा हैं, या गलतियों पर बिल्कुल ध्यान ना देने से वे सुधर जाती हैं, या बच्चों को उनकी गलतियां समझाना उनके भाषा विकास में महान बाधा है, या बच्चों को भाषा सिखाना ज़रूरी नहीं है। तो जहाँ पे ज़रूरी नहीं है इस तरह का अगर होता है आपके पास ऑप्शन, तो ये तो आप देख के ही काट दें इसको।
कि ज़रूरी नहीं है, ऐसा तो नहीं है। उसके बाद गलतियाँ सीखने सिखाने की प्रक्रिया का अभिन्न हिस्सा है, यानी कि देखिए क्या होता है, जो बच्चे होते हैं वो गलतियाँ करके ही सीखते हैं, इसलिए गलतियाँ तो सीखने सिखाने की प्रक्रिया का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है, यानी अभिन्न अंग है। तो जब ऐसा ऑप्शन हो तो आपका यही राइट आंसर होता है। और देख लेते हैं कि गलतियों पर बिल्कुल ध्यान ना देने से वे सुधर जाती हैं, तो ऐसा नहीं है, गलतियों पर ध्यान दिया जाता है, लेकिन इस तरह नहीं कि बच्चों को डांट के मार के, ऐसा नहीं है। अगर बच्चा गलती कर रहा है तो उसकी पहले परेशानी को समझें कि आखिर ये परेशानी है क्या, ये गलती बार-बार क्यों कर रहा है, फिर उसकी परेशानी को जानकर और उससे क्या जो वो उसमें परेशानी है उसका निवारण करें। उसके बाद है बच्चों को उसकी गलतियाँ समझाना उसके भाषा विकास में महान बाधा है। अब ऐसा भी नहीं है कि आप बच्चों को उसकी गलतियों के बारे में समझाएंगे, उस पर कोई एक्शन लेंगे, उस पर कार्य करेंगे, तो ये तो बहुत ज़रूरी होता है। और यहाँ पे बता रहे हैं महान बाधा है, तो ऐसा नहीं है, इसलिए ये आपका ऑप्शन गलत हो जाता है। इसलिए आपका जो ए ऑप्शन है यानी गलतियाँ सीखने सिखाने की प्रक्रिया का अभिन्न हिस्सा है, तो ये आपका आंसर राइट हो जाता है। उसके बाद चलते हैं अगले सवाल की तरफ। जब बच्चे कहानियाँ पढ़ते हैं तो वे बिना किसी उद्देश्य के पढ़ते हैं या वे घटनाओं पात्रों में उलझ जाते हैं, वे अन्य लोगों के अनुभवों में प्रवेश करते हैं या उनका नैतिक विकास अनिवार्यता होता है। तो वे बिना किसी उद्देश्य के पढ़ते हैं। तो जब बच्चे कहानियाँ पढ़ते हैं तो क्या वे बिना उद्देश्य के पढ़ते हैं, तो ये आपका गलत हो जाता है। या वे घटनाओं पात्रों में उलझ जाते हैं, अब यहाँ पे वो उलझ गए तो क्या बच्चों को उलझाना नहीं है, तो ये आपका ऑप्शन गलत हो जाता है। वे अन्य लोगों के अनुभवों में प्रवेश करते हैं, तो हाँ, जब कहानियाँ सुनते हैं तो बच्चों को क्या होता है, उनको जब नैतिकता या जैसे भी आप बच्चों को कहानियाँ बताएं तो बच्चों को हमेशा नैतिकतापूर्ण कहानियाँ बतानी चाहिए, बच्चों को कहानियों के माध्यम से सिखाना चाहिए, बच्चे उसमें इंटरेस्ट लेते हैं। तो इसमें क्या होता है, जैसे होते हैं, जैसे कहानी के जो पात्र होते हैं तो बच्चा कुछ देर वो अपने आप को समझने लगता है, तो इस तरह क्या होता है, वो अन्य लोगों के अनुभवों में प्रवेश कर जाता है। तो आपका जो सी ऑप्शन है वो राइट हो जाता है और उसका नैतिक विकास अनिवार्यता होता है, तो ये आपका गलत हो जाता है। उसके बाद चलते हैं अगले सवाल की तरफ। आपकी स्क्रीन पर है, नीचे दिए गए गद्यांश को पढ़कर सबसे उचित विकल्प का चयन कीजिए, यानी 24 से 30 तक का जो है आपका इसमें जो क्वेश्चन है ये इसमें गद्यांश के अकॉर्डिंग आपको आंसर देने हैं।
तो सबसे पहले गद्यांश को पढ़ लेते हैं, फिर उसके अकॉर्डिंग आंसर देते हैं। शिक्षा केवल तभी बच्चों के आत्मिक जीवन का एक अंश बनती है जबकि ज्ञान सक्रिय कार्यों के साथ अभिन्न रूप से जुड़ा हो। बच्चों से यह आशा नहीं की जा सकती कि पहाड़े या समकोण चतुर्भुज का क्षेत्रफल निकालने के नियम आप यानी आपसे आप उन्हें आकर्षित करेंगे। जब बच्चा यह देखता है कि ज्ञान सृजन के या श्रम के लक्ष्यों की प्राप्ति का साधन है, तभी वह ज्ञान पाने की इच्छा उनके मन में जागती है। मैं यह श्रेष्ठता करता था कि छोटी उम्र में ही शारीरिक श्रम में बच्चों को अपनी होशियारी और कुशाग्र बुद्धि का परिचय देने का अवसर मिले। स्कूल का एक सर्वाधिक महत्वपूर्ण कार्यभार है बच्चों को ज्ञान का प्रयोग करना सिखाना। छोटी कक्षाओं में यह खतरा सबसे ज़्यादा होता है कि ज्ञान निरर्थक बोझ बनकर रह जाएगा, क्योंकि इस उम्र में बौद्धिक श्रम नई नई बातें सीखने से ही संबंधित होता है। चलते हैं, देखते हैं क्वेश्चन। लेखक के अनुसार शिक्षा का अर्थ है ज्ञान का प्रयोग करना या श्रम करना या विषय पर अधिकार प्राप्त करना या ज्ञान प्राप्त करना। तो जिस तरह से देखिए जो आपका गद्यांश है इस अकॉर्डिंग आपका आंसर हो जाता है ज्ञान का प्रयोग करना, यानी कि आपका A option is the right answer. उसके बाद चलते हैं अगले सवाल की तरफ। ज्ञान प्राप्ति की इच्छा कब जागती है? तो जब हम यह देखेंगे कि ज्ञान हमारे भौतिक जीवन के लक्ष्यों की प्राप्ति का साधन है, या जब हम यह देखेंगे कि ज्ञानवान मनुष्य ही श्रम का अधिकारी है, जब हम यह देखेंगे कि ज्ञान के द्वारा हम समस्त सुखों का लाभ उठा सकते हैं, या जब हम यह देखेंगे कि ज्ञान के द्वारा सृजनात्मक कार्य किए जा सकते हैं। तो देखिए गद्यांश के अकॉर्डिंग आपका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा जब हम यह देखेंगे कि ज्ञान के द्वारा सृजनात्मक कार्य किए जा सकते हैं, यानी कि आपका D option is the right answer. उसके बाद क्वेश्चन है, लेखक के अनुसार शारीरिक श्रम में तेज बुद्धि की आवश्यकता नहीं होती या शारीरिक श्रम में साझी समझदारी और तेज बुद्धि की भी आवश्यकता होती है, या शारीरिक श्रम बच्चों को होशियार बनाता है, या शारीरिक श्रम ही एकमात्र महत्वपूर्ण तत्व है। तो इसमें हम देख लेते हैं, इसमें आपका देखिए बच्चों से ये आशा नहीं की जा सकती कि पहाड़े या समकोण चतुर्भुज का क्षेत्रफल निकालने के नियम आप से आप उन्हें आकर्षित करेंगे। जब बच्चा यह देखता है कि ज्ञान सृजन के या श्रम के लक्ष्यों की प्राप्ति का साधन है, तभी वह ज्ञान पाने की इच्छा उनके मन में जागती है। और मैं यह चेष्टा करता हूँ कि छोटी उम्र में शारीरिक श्रम में बच्चों को अपनी होशियारी और कुशाग्र बुद्धि का परिचय देने का अवसर मिले। यानी कि क्या है, शारीरिक श्रम में समझदारी और तेज बुद्धि की भी आवश्यकता होती है। तो इस अकॉर्डिंग शारीरिक श्रम में समझदारी और तेज बुद्धि की आवश्यकता होती है। B option is the right answer. उसके बाद चलते हैं अगले सवाल की तरफ, यानी कि नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। गद्यांश के अनुसार ज्ञान कब निरर्थक बोझ बन जाता है? जब उसे कक्षाओं तक सीमित कर दिया जाता है, जब उसे शारीरिक श्रम से ना जोड़ा जाए, जब उसका सक्रिय प्रयोग ना किया जाए, जब उस पर पूर्णतः अधिकार ना किया जाए। तो जब उसका सक्रिय प्रयोग ना किया जाए, क्योंकि गद्यांश के अकॉर्डिंग आपका आंसर हो जाता है जब उसका सक्रिय प्रयोग ना किया जाए, यानी कि C option is the right answer. Question है, इच्छा शब्द में एक प्रत्यय जोड़ने से बनने वाला शब्द है। तो इच्छा यानी इच्छा शब्द में एक प्रत्यय जोड़ेंगे तो आपका हो जाएगा ऐच्छिक, और ऐच्छिक आपका ए ऑप्शन है, इसलिए A option is the right answer. इस तरह के जो क्वेश्चंस होते हैं वो आपको खुद से तैयार करने होते हैं, ये आपको गद्यांश में नहीं मिलेंगे, आप लोगों को स्वयं तैयार करने रहते हैं। उसके बाद क्वेश्चन है, आज की सीरीज का लास्ट सेकंड क्वेश्चन है, कार्य का बहुवचन रूप है। तो कार्य का बहुवचन रूप है कार्य या कार्य या कार्यक्रमों या कार्यों। तो आम बोलचाल की भाषा में क्या कहते हैं, जब कार्य होता है तो जब बहुवचन बोलना होता है तो कार्यों में लिप्त हैं, इस तरीके से नहीं बोलते हैं कि कार्यों में वो मस्त हैं या व्यस्त हैं, इस तरीके से नहीं बोलते हैं। तो कार्य का बहुवचन रूप हो जाता है कार्यों, यानी कि D option is the right answer. उसके बाद आज की सीरीज का लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। बौद्धिक शब्द में मूल शब्द है, तो बुद्ध है, बौद्ध है, बौद्धि है या बुद्धि है। तो सबसे पहले ये देख लेते हैं मूल शब्द क्या होते हैं। तो मूल शब्द जैसे बुद्धि है यानी कि बौद्धिक है, तो बौद्धिक में बुद्धि प्लस क्या होता है, बुद्धि प्लस इक। इक इसमें क्या है, इक देखिए प्रत्यय है, क्या है तो प्रत्यय। और ये चीज़ हम लोग देखिए इस पे चर्चा कर भी चुके हैं, फिर से देखिए रिपीट कर रहे हैं कि प्रत्यय मतलब होता है पीछे और उपसर्ग मतलब होता है आगे। तो बौद्धिक में एक प्रत्यय लगा हुआ है और किसमें लगा हुआ है तो बुद्धि में लगा है। तो जो मूल शब्द इसी को कहते हैं, जैसे आपका बुद्धि शब्द है और ये आपका प्रत्यय है, तो मूल शब्द आपका बुद्धि है और एक क्या है, ये आपका प्रत्यय है। तो इस अकॉर्डिंग आपका जो बुद्ध यानी कि आपका डी ऑप्शन यानी कि बुद्धि आपका राइट आंसर हो जाता है, ना कि बुद्ध, बौद्ध, बौद्धि यानी कि बुद्धि, बुद्धि यानी कि D option is the right answer. तो फ्रेंड्स आप लोगों का देखिए ये पेपर भी सॉल्व हो चुका है, इसे आप लोग बहुत अच्छे से समझिएगा। अगर एक बार में नहीं समझ में आता है तो दोबारा वीडियो आप लोग रिपीट करके देख लें, क्योंकि देखिए चीज़ें समझ में आ जाती हैं, एक बार में नहीं आती तो दोबारा ज़रूर आ जाती हैं, और ऐसा नहीं है कि एक बार में ना आए। बाकी आप लोग अच्छे से तैयारी करते रहें और कोई भी पेपर को मिस मत कीजिए, क्योंकि सारे पेपर आप सॉल्व करेंगे तो आप लोगों की बहुत अच्छे से तैयारी हो जाएगी। और आप लोग ये बहुत अच्छे से जानते हैं कि CTET में क्वेश्चन रिपीट होते हैं, ठीक है ना फ्रेंड्स। तो अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर करें, हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी ज़रूर दबा दें, जिससे आने वाली वीडियोज़ आप तक पहुँच सकें। Thank you.